सिंपल सा बात है, इस बार स्पष्ट संदेश है कि कोई भी अश्लील हरकत करते हुए नजर आएगा उनकी कुटाई निश्चित है, कहिएगा। लेकिन जैसे ही आप अश्लील हरकत कीजिएगा और मैं कैमरे के रिकॉर्ड में अगर आ गया कि आप अश्लील हरकत कर रहे हैं तो फिर मैं आपको कूटूंगा, ये सच्चाई है। बिल्कुल ये अभियान जारी रहेगा और एक साल नहीं दो वर्ष इसके लिए सलाखों के पीछे हमको जाना पड़ा था। एक से लोग अश्लीलता फैलाते हैं, हम लोग उसके विरोधी हैं, ना कि उस प्रेम के विरोधी हैं। ऐसे ये मतलब एक तरह से वैलेंटाइन डे के नाम पे है ना, वो लोग अभी नए का जो युग है इसमें ये लोग सेक्स डे मनाते हैं। अगर कोई सार्वजनिक स्थल पर बैठता है उसे कोई हमें आपत्ति नहीं, लेकिन सार्वजनिक स्थल पर बैठ के अश्लीलता का प्रदर्शन करता है हमें उससे आपत्ति है। और आप मान लीजिए हम लोग जाते हैं ना तो होता क्या है कि लोग तो हमारे ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा देते हैं कि भाई साहब ने लाठी चलाया, डंडा चलाया, ये किया। ये नहीं समझ पाते हैं हमने तो उस हालात में पकड़े हैं कि लड़के लड़कियों को पकड़ा था इसके पहले से पहले वर्ष में कि वो लोग नग्नता थे, रेस्टोरेंट में खुलेआम नग्न बैठे हुए थे। हम तो उन रेस्टोरेंट संचालकों पे प्रशासन से ये मांग करते हैं कि उन पर कार्रवाई की जाए, जो केबिन टाइप का बना के रखते हैं उसको अंधेरा बना के रखते हैं, इस सब चीज़ों पर कार्रवाई होनी चाहिए। कि Vaibhav Mishra ने कहा कि हम प्रेम करोगे तो लाठी, अरे प्रेम करने वाले रोकने वाले होते कौन हैं? तो हमें लव जिहाद के लिए खुद के हिंदू समाज को जागरूक करने की आवश्यकता है, खुद के गार्जियन जितने हैं उन सभी को गार्जियन जागरूक करने। आज के समय किसी को दोषी नहीं मानते हैं, वो जिहादियों का काम है जिहाद करना। वो लोग जिहाद का गलत मतलब निकाल के जिहाद करता है। जिहादी तो मान लीजिए कोई गोबर है तो उस गोबर में हम जितना पत्थर मारेंगे वो तो हमारे ऊपर उल्टा पड़ेगा ना। तो सारे उदाहरण हैं जिनका लव जिहाद करते हैं और टुकड़ों में मिलते हैं, सूटकेस में पाए जाते हैं। लोग कहते हैं मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है, ठीक है मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है तो, लेकिन हर अब्दुल के पीछे कोई ना कोई जिहादी ज़रूर है। तो टिप्पणी करने वाले आज से नहीं भौंक रहे हैं, बहुत पहले से भौंक रहे हैं। उनके भौंकने से हमें कोई फ़र्क ना पड़ा है, उनके टिप्पणी करने से इतना हो गया कि वैभव मिश्रा आज के डेट में जन जन तक पहुँच गया है। हम यही संदेश देना चाहते हैं कि वैलेंटाइन डे तो एक बहाना है, ठीक है, उस दिन तो चौदह पुलवामा में शहीद शहीद हो गए थे हमारे कितने सैनिक, उनके लिए कुछ करें। देश देश की भावना, देशभक्ति की भावना, प्यार मोहब्बत, कोई भी लड़का अगर किसी लड़की को देखा और लड़की को पल्लू संभालने का ज़रूरत पड़ जाए तो ज़रूर उस लड़का के आँख में खोट है, उसके नीयत में खोट है। तो ये
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Muzaffarpur Wow, मैं हूं आपके साथ आदित्य। सात तारीख से वैलेंटाइन वीक शुरू हो चुकी है। इस वक्त हमारे साथ मुजफ्फरपुर के चर्चित हिंदू नेता वैभव मिश्रा जी हैं, जो विगत कई वर्षों से लगातार वैलेंटाइन डे का विरोध करते आ रहे हैं। हम बात करेंगे और जानेंगे क्या कुछ इस बार भी रहेगा। तो इस आप वैलेंटाइन डे का प्रति वर्ष विरोध करते आते हैं, एक साल तो आपको सलाखों के पीछे भी जाना पड़ गया था, इस बार क्या कुछ आपका अभियान जारी रहेगा?
बिल्कुल ये अभियान जारी रहेगा और एक साल नहीं दो वर्ष इसके लिए सलाखों के पीछे हमको जाना पड़ा था। देखिए, हम लोग वैलेंटाइन डे का ही विरोध नहीं कर रहे हैं। हम लोग जिस प्रकार से मतलब जिस अ, मतलब उसको क्या कहें हम लोग अपनी भाषा में अगर कहें तो जिस प्रकार से ये लोग अश्लीलता फैलाते हैं, हम लोग उसके विरोधी हैं, ना कि उस प्रेम के विरोधी हैं। प्रेम करना गुनाह नहीं है। एक माता पिता भी अपने बच्चों से प्रेम करता है, एक भाई अपने बहन से प्रेम करता है। भगवान श्री कृष्ण ने भी राधा से प्रेम किया था। प्रेम करना गुनाह नहीं है। मान लीजिए अगर हम किसी से प्रेम करते तो क्या उसकी इज्जत सरेआम नीलाम करेंगे, सरेआम दिखाएंगे कि हम उसको चुंबन कर रहे हैं, चाहे कोई इस प्रकार का काम तो नहीं करेंगे। वो प्रेम नहीं है। एक्चुअली वैलेंटाइन डे तो एक नाम है, एक सन, एक क्या कहते हैं उसको, चर्च के फादर का नाम है, ठीक है। एक्चुअली एक प्रकार से ये मतलब एक तरह से वैलेंटाइन डे के नाम पे है ना, वो लोग अभी नए का जो युग है इसमें ये लोग सेक्स डे मनाते हैं। सीधा सीधा फंडा है, अगर हम किसी से प्रेम करते हैं तो क्या अपने प्रेमिका का चरित्र, उनका क्या कहते हैं शरीर किसी को दिखाएंगे, प्रदर्शित करेंगे? नहीं। हम सार्वजनिक स्थलों पर जिस प्रकार की अश्लीलता फैलती है, हम शुरू से उसका विरोध करते आए हैं और इस वर्ष भी उसका विरोध करेंगे, चाहे इसके लिए जो हमें करना पड़े। और जो करना पड़ता है हम लोग किए हैं। और आपने ये चीज़ मिलाया होगा, विगत आज ये छठा वर्ष है, छः वर्षों में मिठनपुरा इलाका हुआ, पार्क वगैरह इलाका हुआ, आप देखे होंगे कि किस प्रकार अब कमियाँ आई हैं। अब खुलेआम अश्लीलता लोग नहीं कर पाते हैं, जो भी नवयुवक। हम तो इतना कहेंगे कि आप लोग पूर्वजों ने हमें पर्दा दिया है, उस पर्दा का सम्मान रखिए, हमें कोई दिक्कत आपत्ति नहीं। अगर कोई सार्वजनिक स्थल पर बैठता है उसे कोई हमें आपत्ति नहीं, लेकिन सार्वजनिक स्थल पर बैठ के अश्लीलता का प्रदर्शन करता है, हमें उससे आपत्ति है और आपत्ति हमेशा रहेगी। और इस पर रोक लगाने के लिए हम लोग लोकतांत्रिक ढंग से इसका विरोध करेंगे और ज़रूरत पड़ती है तो हम, मान लीजिए हम लोग जाते हैं ना, तो होता क्या है कि लोग तो हमारे ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा देते हैं कि भाई साहब ने लाठी चलाया, डंडा चलाया, ये किया। ये नहीं समझ पाते हैं। हमने तो उस हालात में पकड़े हैं कि लड़के लड़कियों को पकड़ा था इसके पहले से पहले वर्ष में कि वो लोग नग्नता थे, रेस्टोरेंट में खुलेआम नग्न बैठे हुए थे। हम तो उन रेस्टोरेंट संचालकों पे प्रशासन से ये मांग करते हैं कि उन पर कार्रवाई की जाए, जो केबिन टाइप का बना के रखते हैं, उसको अंधेरा बना के रखते हैं, इस सब चीज़ों पे कार्रवाई होनी चाहिए। हम कह तो रहे हैं प्रेम के विरोधी नहीं, हम अश्लीलता के विरोधी हैं। और हर बार यही बात हम कहते हैं कि हम अश्लीलता, उसको गलत तरीके से प्रेजेंट किया जाता है कि Vaibhav Mishra ने कहा कि हम प्रेम करोगे तो लाठी, अरे प्रेम करने वाले रोकने वाले होते कौन हैं? हम प्रेम के कभी विरोधी नहीं हैं, प्रेम के नाम पे बनने हो, हो रहे अश्लीलता के विरोधी हैं।
अच्छा, मुजफ्फरपुर में लव जिहाद एक ज्वलंत मुद्दा है और मुजफ्फरपुर लव जिहाद का हब बनते जा रहा है, इस पर क्या कुछ कहेंगे?
देखिए, लव जिहाद एक ज्वलंत मुद्दा ही नहीं है, लव जिहाद के साथ साथ धर्मांतरण भी एक बहुत बड़ा मुद्दा बन चुका है। आज के तारीख में कुछ हफ्तों पहले जाइएगा तो पेपर की प्रथम सुर्खियों में एक धर्मांतरण, लव जिहाद, ये सब प्रकरण का बहुत सारा मुद्दा उजागर हुआ है। लव जिहाद के प्रकरण में देखिए, हम तो यही कहेंगे कि जो माँ बाप हैं, जो गार्जियन हैं, सबसे पहले उनकी प्राथमिकता है कि वो अपने बच्चों को सही संस्कार दें।
हम देखिए, बच्चियाँ कोई भी हों, किसी भी जाति की हो, किसी भी धर्म की हो, वो समाज की होती हैं। और ये जिस तरह हम अपने समाज के बच्चियों के लिए जागरूक हैं, इस तरह उन्हें भी मतलब अगले समुदाय को भी अपने बच्चियों को भी जागरूक करना चाहिए। देखिए, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो संस्कार हम खोते जा रहे हैं। आपको याद होगा कि आप जिस जनरेशन में हैं, हम जिस जनरेशन में हम लोग सुबह उठते थे तो अपने माता पिता को प्रणाम करते थे, धरती माता को प्रणाम करते थे। हम जानते थे कि हाँ इसका अर्थ ये है, ये गलत है, ये सही है, मतलब वो हमारा संस्कार था। आज के आज के तारीख में क्या है कि बच्चा अगर सोया हुआ है तो एसी और चला दीजिए ताकि बच्चा और अच्छे से सोए, ये गलत है। हम लोग सूर्योदय से पहले जग जाते थे। मतलब जो हिंदू धर्म जो है एक मतलब क्या कहें, सनातन धर्म जो है एक पद्धति है जिसके वजह से हम मतलब अगर पालन करें तो हमारा शरीर भी स्वस्थ रहेगा। हमारे संस्कार जब उच्च रहेंगे तो ऑटोमेटिकली है कि हम लोग लव जिहाद जैसे किसी भी षड्यंत्र पड़यंत्र या फिर किसी भी वायरस जो कोरोना वायरस टाइप का है, अगर हम लोग उसको नियमित रूप से अपने धर्म में सुबह जगना, सुबह व्यायाम करना अगर शामिल कर लें तो हमें कुछ नहीं होगा, हम फिट रहेंगे साइंटिफिक भी और वैज्ञानिक दृष्टि से भी और आध्यात्मिक दृष्टि से भी। तो हमें लव जिहाद के लिए खुद के हिंदू समाज को जागरूक करने की आवश्यकता है। खुद के गार्जियन जितने हैं उन सभी को गार्जियन जागरूक करने। आज के समय में क्या है कि बच्चा पाँच साल दस साल का हुआ, उसके हाथ में मोबाइल थमा दिया। हाँ, आपको याद होगा कि आपके पिताजी चाहे हमारे पिताजी उस समय नोकिया का मोबाइल चला था, वो भी पिताजी के हाथ में रहता था। बहुत चुपचाप कभी मिला, हम जब इंटर में गए तब हमारे हाथ में मोबाइल पड़ा था। आज के डेट में पाँच फिफ्थ क्लास में बच्चा पढ़ रहा है, उसके हाथ में मोबाइल दे दिया। और हम किसी को दोषी नहीं मानते हैं, वो जिहादियों का काम है जिहाद करना। वो लोग जिहाद का गलत मतलब निकाल के जिहाद करता है, लेकिन हमें तो खुद में जागरूकता होना पड़ेगा ना। आपको याद होगा कि हमारे गार्जियन ले जाते थे, मास्टर साहब को कहते थे, मास्टर साहब ये बच्चा है इसको पढ़ाइए, हड्डी छोड़ के इसका चमड़ी उधेड़ दीजिएगा। आज के डेट में अगर मास्टर अगर बच्चा की गलती पे अगर पीट देता है एक झापड़, तो वहाँ पर गार्जियन खुद पिस्टल लेके पहुँच जाएगा कि आपने मेरे बच्चा को क्यों मारा, केस क्यों, केस तक हो जाता है। तो ये सब कुछ अपने में भी बदलाव लाने की आवश्यकता है। जिहादी तो मान लीजिए कोई गोबर है तो उस गोबर में हम जितना पत्थर मारेंगे वो तो हमारे ऊपर उल्टा पड़ेगा ना। तो हमें अपने अंदर जागरूकता, अपने समाज के अंदर जागरूकता लानी पड़ेगी। और हम तो लड़कियों को ये कहेंगे कि आप देखिए ना, श्रद्धा है, ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिनका लव जिहाद करते हैं और टुकड़ों में मिलते हैं, सूटकेस में पाए जाते हैं। तो इन सबसे सीखने की आवश्यकता है। लोग कहते हैं मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है, ठीक है मेरा अब्दुल ऐसा नहीं है तो, लेकिन हर अब्दुल के पीछे कोई ना कोई जिहादी ज़रूर है। यही सच्चाई है। और इसमें समाज को जागरूक करना पड़ेगा हमारा। हम लोग कई बार सड़कों पर निकल के जिहाद के विरोध भी किए हैं, लोगों को जागरूकता भी कर रहे हैं। आज भी जहाँ भी कहीं बैठते हैं तो वहाँ लोगों को समझाते हैं कि कम से कम गार्जियनशिप का मतलब होता है उसको निभाना। आप उस चीज़ को निभाइए, आपका कर्तव्य सिर्फ बच्चे को पैदा करना नहीं है, उसको सही संस्कार देना है। सनातन का अगर संस्कार दिया जाए तो कोई भी बच्चा नहीं भटकेगा, यही सच्चाई है। कमी रहेगी तो भटकेगा।
अच्छा, कई बार देखा जाता है कि आपके आपके ऊपर सोशल मीडिया पर बहुत सारे टिप्पणियाँ किए जाते हैं, अभद्र अभद्र टिप्पणियाँ की जाती है, इस पर आप क्या कुछ कहेंगे?
<laughs> देखिए, सोशल मीडिया पे हज़ारों लाखों फॉलोअर हैं और उन फॉलोअर लाखों हों हज़ारों हों ना, तो वो सब उन्हीं भाई लोग का आशीर्वाद है, प्यार है, स्नेह है।
जी।
अगर हम गलत होते तो इतने फॉलोअर हम नहीं अर्जित कर पाते, इतने मित्रवत नहीं अर्जित कर पाते। आज अगर हम आप देखते हैं कि अगर हम कोई कार्यक्रम करते हैं तो उसमें भी सौ, दो सौ, तीन सौ लोग की भीड़ रहती है। तो ये चीज़ प्यार है, स्नेह है। अगर कोई टिप्पणी करता है तो टिप्पणी करने वाले आज से नहीं भौंक रहे हैं, बहुत पहले से भौंक रहे हैं। उनके भौंकने से हमें कोई फ़र्क ना पड़ा है। उनके टिप्पणी करने से इतना हो गया कि वैभव मिश्रा आज के डेट में जन जन तक पहुंच गया है। ये मेरे लिए अच्छा है, हम उनकी हिनाई नहीं करते, उनको तो उल्टा धन्यवाद करना चाहता हूँ कि अच्छा है कि आप मेरे ऊपर टिप्पणी करते हैं, चाहे किसी प्रकार का आरोप लगाते हैं। अब जितने आरोप लगाते हैं सोशल मीडिया पे आरोप लगाते हैं, आज जैसे ही वो पुलिस इन्वेस्टिगेशन में आता है वो सारा चीज़ फॉल्स साबित हो जाता है। पुलिस ने मेरे ऊपर आरोप के माध्यम में अगर आरोप की ही बात की जाए तो पाँच छः केसेस हुए थे जो कुछ पर्सनल व्यक्ति, कोई मुस्लिम <laughs> समुदाय से नहीं, अपने समुदाय के लोग ज्वलनशीलता के भावना से किसी को कुछ बदनाम करने के नीयत से, देखिए होता क्या है ना, जब आप किसी को पकड़ नहीं सकते हैं, रोक नहीं सकते, तो क्या कीजिए ना कि उसके कैरेक्टर पे वार कीजिए। जब आप उसके चरित्र पे वार कीजिएगा तो वो डैमेज होगा, मानसिक रूप से डैमेज होगा, शारीरिक रूप से डैमेज होगा, आर्थिक रूप से डैमेज होगा। जब आप किसी को रोक नहीं पाएगा तो उसके चरित्र को मार दीजिए, वो खुद ब खुद मर जाएगा। तो यही फॉर्मूला हमारे विरोधियों ने निकाला था, लेकिन भगवान श्री राम की कृपा है और मेरा वो आचरण है कि हम इस सभी चीज़ों से मुक्त हो गए। हमारे ऊपर बहुत से आरोप लगे, सभी ने पुलिस डायरी उठाई है सभी केस का, जितने भी सब में निकला है कि यह घटना सत्य पाया गया, यह घटना सत्य पाया गया, यह घटना सत्य पाया गया। बहुत तरह की बातें होती हैं, मेरे ऊपर गोलियां भी चली, सब बहुत तरह की बातें, बहुत सारे दुश्मन बने, लेकिन किसी से कोई फ़र्क नहीं। अगर हम सही हैं तो फिर हमें कोई रुकावट पैदा नहीं करेगी। हम जब माननीय यहाँ के पूर्व तत्कालीन जो S P S S P साहब थे मनोज कुमार जी, वो भी भ्रमित कहीं ना कहीं हुए, कोई ना कुछ सिखाया, लेकिन क्या हुआ, गए जेल गए, माननीय न्यायालय द्वारा एक दिन में निकले हैं। बहुत बड़े बड़े लंबे लंबे, उल्टा मेरे ऊपर यह आरोप लगा दिया गया कि मैं मिठनपुरा इलाके में डकैती कर रहा था, वैलेंटाइन डे का विरोध करने गया था, तो मेरे ऊपर डकैती की धारा लगाई गई, चेन छपट्टी की धारा लगाई गई। उसी समय उसी दिन उसी घटना को दर्शाते हुए कि मुझे आपने, आप सबने देखा होगा कि हम उतरे थे गाड़ी से और हमको बैठा लिया गया था पुलिस गाड़ी में, लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह का धारा, लेकिन माननीय न्यायालय में क्या हुआ, गए और अगले दिन हमको जमानत दे दिए। तो ये सब होता रहता है राजनीतिक जीवन में, उतार चढ़ाव, दिस दैट सब होता रहता है। इससे विचलित होने की आवश्यकता हम पहले हो जाते थे, ऐसा नहीं है कि नहीं होते थे, लेकिन जब अगर हम विचलित होने लगे ना तो मेरा भी परिवार है, हम लोग सामाजिक जीवन के साथ साथ पारिवारिक जीवन भी जीते हैं।
ठीक है। तो अगर हम विचलित जिस प्रकार इन लोगों ने किया अगर होते तो ऐसा नौबत आ जाता कि हम सुसाइड कर लेते। लेकिन संघर्ष ही जीवन का दूसरा रूप है। भगवान अगर हमें जीवन दिए हैं तो उसको पूरी तरह जीना चाहिए, दुख हो या सुख हो, दोनों को एंजॉय करना चाहिए।
अच्छा, एक आखिरी सवाल, आप हमारे दर्शकों और युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं?
देखिए, आपका सवाल बहुत ही अच्छा है और हम यही संदेश देना चाहते हैं कि वैलेंटाइन डे तो एक बहाना है, ठीक है। उस दिन तो चौदह पुलवामा में शहीद शहीद हो गए थे हमारे कितने सैनिक, उनके लिए कुछ करें। देश देश की भावना, देशभक्ति की भावना, प्यार मोहब्बत अच्छा चीज़ है, प्रेम कीजिए, लेकिन हम यही चाहेंगे कि आप लोगों से सभी के माध्यम हाथ जोड़ के विनती है, कोई भी ऐसा अश्लील हरकत नहीं कीजिए जिससे आपको खुद शर्मिंदा होना पड़े। यहाँ तक कि लड़की ही सिर्फ नहीं है, उसमें लड़के भी, कोई भी लड़का अगर किसी लड़की को देखा और लड़की को पल्लू संभालने का ज़रूरत पड़ जाए तो ज़रूर उस लड़का के आँख में खोट है, उसके नीयत में खोट है। तो ये दोनों पे लागू होता है। अगर आप सच में किसी से प्रेम करते हैं, आपकी अगर वो प्रेमिका है, तो इतना प्रयास कीजिए कि उसकी इज्जत सरेआम ना हो। अब मान लीजिए आप पार्क में बैठते हैं, कहता है कि लोकतंत्र में यह है कि अधिकार है कि आप पार्क, लेकिन सार्वजनिक स्थल पर अश्लील हरकत करने का ये आपको संविधान अधिकार नहीं दिया हुआ है। अगर आप संविधान के भी दायरे में अगर बात करते हैं कि हमने विरोध किया तो गलत किया, तो हम अगर हमारा विरोध अगर गलत है तो एक बार जान लीजिए आप भी कि सार्वजनिक स्थल पर अगर आप अश्लील हरकत करते हैं तो वो भी गलत है उसी कानून के दृष्टि में। तो आप ऐसा हरकत नहीं करें जिससे आपको कानून भी दंडित करे और हम भी दंडित करें, और हम दंडित करने में पीछे भी नहीं हटते हैं। सिंपल सा बात है, इस बार स्पष्ट संदेश है कि कोई भी अश्लील हरकत करते हुए नजर आएगा उनकी कुटाई निश्चित है। वो कुटाई इसलिए है कि उनको सही रास्ते पर लाने के लिए। आप प्रेम कीजिए, हमें कोई आपत्ति, आप बैठिए पार्क में, अगर मैं आपको रोक दिया, चाहे हमारे कोई भी भाई बंधु, हमारा कोई भी कार्यकर्ता अगर उनको रोक दिया तो आप कहिएगा, लेकिन जैसे ही आप अश्लील हरकत कीजिएगा और मैं कैमरे के रिकॉर्ड में अगर आ गया कि आप अश्लील हरकत कर रहे हैं तो फिर मैं आपको कूटूंगा, ये सच्चाई है।
तो आपने सुना क्या कुछ कहा Vaibhav Mishra ने, और इन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि हम प्रेम का विरोध नहीं करते हैं, हम अश्लील का अश्लीलता का विरोध करेंगे। और इस बार भी बता दें कि इस बार भी इन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि अगर कहीं भी लोग अश्लीलता करते दिख गए तो उनकी जमकर कुटाई की जाएगी। कुटाई इसलिए नहीं कि वो दंडित, कुटाई इसलिए की जाएगी कि वो सही मार्ग पे आए। तो आपने और सभी खबरों के लिए देखते रहे Muzaffarpur wow।
Lux Collection by Royal Play. Glamorous, enchanting, intricate. Bespoke wall finishes for modern homes. Go beyond the realm of paint and explore the possibilities of innovative wall textures. Choose these elegant textures from a range of shades.